नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आखिरकार यूट्यूबर मनीष कश्यप गिरफ्तार हुए और ये गिरफ्तारी से उनके फैंस जो है वो काफ़ी नाराज़ भी हैं, क्योंकि उसके घर शनिवार को कुर्की जब्ती करने के लिए पुलिस पहुंची। उसके बाद यूट्यूबर मनीष कश्यप ने अपने आप को सरेंडर किया और कुर्की जब्ती के समय उस समय उसके फैंस जो है वो उन्होंने काफ़ी बवाल भी काटा, लेकिन उस पर कोई ख़ास असर पड़ा नहीं। पुलिस ने अपना काम किया।
मेरे हाथ में अखबार का कुछ पन्ना है, आप सभी देख सकते हैं, और मेरे बगल में मेरी माँ है। घर पे पुलिस वाले जाते हैं और कहते हैं कि बेटा को हाजिर कराइए, गिरफ्तार करवाइए, हाजिर करवाइए। तो चलिए ठीक है, मैं गिरफ्तारी दे रहा हूँ।
तो मनीष कश्यप का कहना है कि हम बिहार के मज़दूरों के लिए खास करके लड़ाई लड़ रहे हैं और ये लड़ाई जो है वो हमेशा जारी रहेगी और इससे हम पीछे हटने वाले नहीं हैं, बल्कि अभी सरकार भले ही हमको जेल में डाल दे, लेकिन बिहारी मजदूर के लिए हमारी लड़ाई जो है वो हमेशा जारी रहेगी। दोस्तों, आपको बता दूं, यूट्यूबर मनीष कश्यप पर तमिलनाडु में हुए इंसिडेंट का जो गलत वीडियो, गलत अफवाह फैलाया था, उस उस पर एफआईआर दर्ज हुआ और उसके बाद तेजस्वी यादव पर जिस तरह उसने निशाना साधा, सरकार गिराने की भी बात कही, इसको लेकर पुलिस ने कई सारे एफआईआर भी दर्ज किए। करीब तीन या चार एफआईआर दर्ज हुआ। उसके बाद अब जो है मनीष कश्यप गिरफ्तार हो चुका है। दोस्तों, एक यूट्यूबर या फिर एक पत्रकार को संविधान ये इजाज़त नहीं देता किसी भी सरकार को गिराने की बात करे, क्योंकि संविधान सिर्फ उन विपक्षी पार्टियों को अधिकार देता है सरकार गिराने या फिर बनाने की जो उसके विपक्ष में होता है। जो भी यूट्यूबर या फिर एक पत्रकार होता है वो निष्पक्ष होता है और वो सरकार की गलतियों को गिनाता है, ना कि किसी सरकार को गिराने या फिर बनाने की बात करता है। शायद यही वो वजह रही कि उसने संविधान के खिलाफ जाकर अपनी आवाज़ जो है वो सोशल मीडिया के ज़रिए उठाता रहा, सरकार गिराने की बात करता रहा और तेजस्वी यादव पर जो है वो निशाना साधता रहा। कहीं ना कहीं ये सबसे बड़ा उसके लिए परेशानी का सबब बना। तो खैर, यूट्यूबर मनीष कश्यप गिरफ्तार हो चुका है, क्योंकि उसका जो बैकग्राउंड है वो राजनीतिक से है, लेकिन बाद में उसने यूट्यूब चैनल शुरू किया और उसके बाद पत्रकारिता शुरू की और धाकड़ पत्रकारिता के लिए जाने जाने वाले मनीष कश्यप अब पुलिस के गिरफ्त में है। अब ये देखना होगा आगे क्या होता है, ये देखने वाली बात होगी, लेकिन फ़िलहाल अपडेट यही है कि मनीष कश्यप गिरफ्तार हो चुका है और मनीष कश्यप के फैंस जो है वो काफ़ी निराश भी हैं, नाराज़ भी हैं। तो दोस्तों, इसके बारे में आप क्या सोचते हैं, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। क्या इस तरह की पत्रकारिता होनी चाहिए?
बुलंद पत्रकारिता होनी चाहिए, लेकिन किसी सरकार के को निशाने पर लेना ये भी कहीं से सही नहीं है। हालांकि पत्रकार उन कमियों को गिनाए जो कमियां हैं सरकार के अंदर या फिर उनके कामों के अंदर, उसको गिनाने का काम करे, ना कि किसी सरकार पर निशाना साधने का। इसके बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह के अपडेट पाने के लिए। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक देखते रहिए बिहार एक्सप्रेस यूट्यूब चैनल।